नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं Himalaya Foods International Limited के बारे में, जिनके आज ही रिजल्ट जारी हुए हैं। जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम रिजल्ट्स को देख लेते हैं। ये जो आंकड़े दिए गए हैं वो हैं लाख में। बात करते हैं सबसे पहले रिजल्ट के फॉर्मेट की। तो सबसे लास्ट में जो कॉलम दिखाई दे रहा है उसमें मार्च बीस क्वार्टर के आंकड़े हैं। जो सेकंड नंबर कॉलम है वो दिसंबर बीस क्वार्टर के आंकड़े हैं और जो फर्स्ट नंबर पर कॉलम है वो मार्च इक्कीस क्वार्टर के आंकड़े हैं। तो अब हम रिजल्ट्स को देख लेते हैं। बात करते हैं टोटल रेवेन्यू की। तो मार्च बीस क्वार्टर में एक हज़ार आठ सौ अस्सी लाख के रेवेन्यू थे, जो कि दिसंबर बीस में एक हज़ार छः सौ सात लाख के हो गए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में एक हज़ार नौ सौ बयालीस लाख के हो गए। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो जो रेवेन्यू है या इनकम है वो मार्च बीस से मार्च इक्कीस में बढ़ती हुई नज़र आ रही है, यानी ईयर ऑन ईयर में जो हमें इनकम है वो बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। अब बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस, यानी दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस की, तो वो भी हमें बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। तो अब हम एक्सपेंसेस को देख लेते हैं। मार्च बीस क्वार्टर में जो एक्सपेंसेस थे वो थे एक हज़ार छः सौ ग्यारह लाख के, जो कि दिसंबर बीस क्वार्टर में एक हज़ार पाँच सौ तैंतीस लाख के हो गए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में एक हज़ार छः सौ तिरसठ लाख के हो गए। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो हमें ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस वो बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, यानी कि मार्च बीस से मार्च इक्कीस में एक्सपेंसेस बढ़े हैं। वहीं क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करते हैं तो यहाँ भी एक्सपेंसेस बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। तो ईयर ऑन ईयर में इनकम बढ़ी है और एक्सपेंसेस भी बढ़े हैं। बात कर लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। तो सिक्स नंबर पॉइंट है प्रॉफिट पब्लिक लॉस बिफोर टैक्स की। तो मार्च क्वार्टर बीस में दो सौ अड़सठ लाख के प्रॉफिट थे, जो कि दिसंबर बीस में तिहत्तर लाख के हो गए और इक्कीस क्वार्टर में दो सौ अठहत्तर लाख के हो गए। तो यहाँ पर हमें profit before tax year on year में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर में भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अब देख लेते हैं एट्थ नंबर पॉइंट को, profit oblique loss for the period को या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को या नेट प्रॉफिट को। तो मार्च बीस क्वार्टर में चार सौ एक लाख के प्रॉफिट थे, बीस क्वार्टर में तिहत्तर लाख के हो गए और मार्च इक्कीस क्वार्टर में चार सौ आठ लाख के हो गए। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो हमें मार्च बीस से मार्च इक्कीस में प्रॉफिट जो है वो बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, यानी कि ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट जो है वो बढ़े हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, तो यानी दिसंबर बीस से मार्च इक्कीस की, तो यहाँ भी हमें प्रॉफिट बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। तो नेट प्रॉफिट जो है वो हमें बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं ईयर ऑन ईयर में। ये कंपनी और शेयर होल्डर्स दोनों के लिए ही अच्छा है कि कंपनी ने जो है प्रॉफिट दिखाए हैं अपने रिजल्ट्स में। तो अब हम देख लेते हैं कंपनी के एसेंशियल्स को कि किस प्रकार के एसेंशियल्स है। तो कंपनी का जो मार्केट कैप है वो है इक्यानवे दशमलव छः सात करोड़ का, मतलब बहुत ही छोटी कंपनी है। नंबर ऑफ शेयर्स जो है वो पाँच दशमलव सात नौ करोड़ हैं। शेयर का पीबी रेशियो एक दशमलव पाँच आठ का है। कैश रिजर्व की बात करें तो एक दशमलव छः एक करोड़ के कैश रिजर्व हैं। प्रमोटर्स की होल्डिंग्स जो है वो पचास दशमलव पाँच चार प्रतिशत की है। सेल्स ग्रोथ की बात करें तो माइनस तेरह दशमलव छः छः प्रतिशत की है। आर ओ सी तीन दशमलव सात दो प्रतिशत का है। एंटरप्राइज वैल्यू की बात करते हैं तो दो सौ इकहत्तर दशमलव दो जीरो करोड़ की एंटरप्राइज वैल्यू है। शेयर का जो पीई रेशियो है वो सैंतीस दशमलव चार छः का है। फेस वैल्यू की बात करते हैं तो वो दस रुपये है और बुक वैल्यू दस दशमलव जीरो तीन की है। कंपनी पर कर्जे की बात करें तो एक सौ इक्यासी दशमलव एक चार करोड़ के कर्जे हैं, जो कि कैश रिजर्व से तो ज़्यादा हैं ही, कंपनी की मार्केट कैप से भी दुगने हैं।
अब हम देख लेते हैं ईपीएस को, तो वो है जीरो दशमलव चार दो रुपये का, आर ओ ई सत्रह दशमलव सात एक प्रतिशत का है और प्रॉफिट ग्रोथ एक सौ चौदह दशमलव दो सात प्रतिशत का है। लास्ट ट्रेडिंग प्राइस की बात करते हैं तो पंद्रह रुपये चौरासी पैसे लास्ट ट्रेडिंग प्राइस है। लास्ट ट्रेडिंग डे की परफॉर्मेंस की बात करें तो माइनस छः दशमलव नौ नौ प्रतिशत का परफॉर्मेंस रहा, यानी कि निगेटिव रिटर्न्स रहे लगभग सात प्रतिशत के। अगर हम बात करते हैं फिफ्टी टू वीक्स के लो की तो वह है छः रुपये अट्ठाईस पैसे। अगर हम बात करते हैं फिफ्टी टू वीक्स के हाई की तो वह है सत्रह रुपये अस्सी पैसे। अब हम देख लेते हैं पिछले एक वर्षों में कंपनी ने किस प्रकार से परफॉर्म किया, तो बानवे दशमलव नौ चार प्रतिशत की रिटर्न्स रहे, तो रिटर्न्स तो काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे हैं। फाइनेंशियल ट्रेंड्स को देख लेते हैं तो कंपनी का जो 2017 में रेवेन्यू था वो था 123 करोड़, जो कि 2018 में घटकर हो गया 112 करोड़, 2019 में घटकर हो गया तिरानवे करोड़ और 2020 में हो गया तिरासी करोड़। तो रेवेन्यू हमें 17, 18, 19, 20 में लगातार घटते हुए नजर आ रहे हैं। बात करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस की, तो 2017 में दो माइनस दो दशमलव पाँच एक करोड़ के लॉस थे, जो कि दो हज़ार अठारह में माइनस जीरो दशमलव आठ चार करोड़ के हो गए और 2019 में माइनस उनहत्तर दशमलव पाँच चार करोड़ के हुए और 2020 में कंपनी प्रॉफिट में आई नौ दशमलव नौ दो करोड़ के प्रॉफिट हुए। तो यहाँ पर देखते हैं तो हमें कंपनी सत्रह से अठारह में लॉस कम होते हुए दिखाई दिए, अठारह से उन्नीस में लॉस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए और अगर बात करते हैं उन्नीस से बीस की तो यहाँ पर हमें कंपनी जो है लॉस से प्रॉफिट में होती हुई नजर आई। शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख लेते हैं तो जून बीस में जो प्रमोटर्स की होल्डिंग थी वो थी पचास दशमलव तीन सात, जो कि मार्च इक्कीस में पचास दशमलव पाँच चार प्रतिशत की हो गई। डी I I holdings पहले जीरो थी, अभी भी जीरो है। एफ I I की होल्डिंग्स पहले भी जीरो थी, अभी भी जीरो है। पब्लिक होल्डिंग देख लेते हैं तो उनचास दशमलव छः तीन प्रतिशत से उनचास दशमलव चार छः प्रतिशत हुई है। तो यहाँ पर हमें पब्लिक होल्डिंग घटती हुई नजर आ रही है। तो अगर ओवरऑल रिजल्ट्स की बात करें तो यहाँ पर हमें ईयर ऑन ईयर में कंपनी प्रॉफिट में आती हुई दिखाई दे रही है। ईयर ऑन ईयर में कंपनी के जो प्रॉफिट्स हैं वो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये काफ़ी अच्छा है कंपनी शेयर होल्डर्स दोनों के लिए कि कंपनी ने जो है ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट्स दिखाए हैं। अब जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।